आज मैं आपको नश्या मुक्ति के बारे में कुछ बोलने वाला हूँ आज हमारे समाज में हमारे देश में जो पुरुष है पुरुष वर्ग लब में जिल्ची उमर 15 साल से 65 साल पर है तो 15 से 65 साल के बीच वाले जो पुरुष वर्ग है इसमें कम से कम पच्चास प्रतिशत लोग ऐसे हैं कि जो कभी ना कभी अपने जीवन में शराप की टेस्ट लेते हैं अलगा बियर हो या और कोई शराप का प्रता है उसकी टेस्ट लेते रहे कभी ना कभी सोशल फंक्शन में कोई बड़ा फंक्शन है सोसाइटी का तो सोशल फंक्शन में दोस लोग जमा हो जाते हैं अजिक मतला करते हैं और क्या में बड़ी पारीटी में शराप की बार्टी करते हैं टो नानवेज लेना गने देंटारी अक्वाध या बहुत ही कहने है कायी कई समाज में तो ऐसा है कि यदि उनके शादियों में यदि आपने नानवेज करता हैं मामसाहा, मांभिच, चिकन ये मैटल, और शढ़ाप, ड्रिंस नहीं दिया को सब्सक्राइब करते की मालब यह कि अश्ली कनिस के लगद्राइब करके लगद्राइब वह करी की लेखे लाहिए या बिल्कुल नहीं और शरकरने तो उसके license देते है समस्य रिक्षाफी हम के भी सर्फ टूँड यूजभ राहने हुआ सोने इशक Zarate realization की ऑन दोमच में लावे , जोनेए बार्टमेंट है तो होटेल्स में वगरे तो दिये, मतलब लाइसन दिये है और लोग पीते रहते हैं, उसमें कोई गलत नहीं है प्रॉप्लम भी है कि छै ऐसे सोशल ड्रिंकर जो है, छे वेक्ती, तो उसमें से एक वेक्ति उसका आधि बन जाता है, उसका एडिक बन जाता है हुआ, मतलना च्छे वक्ती जो है च्छे वक्ति ओमें से एक वक्ती मतलन शिक्स्तीन परस में जो लोग है जो सोचल ड्रिंकींग करते हैं, वो कभी ईसमें का एक वक्ति जय Sव में से स्वह KinaOr organisationsaire आजी बन सकता है हमको यह पता नहीं कि कौन साइड रखते हैं इतना ज्यादा उसका प्रहाण हमारे देश में तो मजदूर लोगों में तो आजी हमको परखते हैं उसमें पिना कोई गलत नहीं हम ऑन्सका आदी होना गलत है उसमें होता गया है कि शराब पीते तो शराब का असर बदन पर होता है बाड़े पर होता है ब्रेन के उपर उसका आसर होता है चराब पिने से उसका मस्ठिष काम नहीं करता बराबर मतलब वो क्वेस्ज्ञ नहीं कर सकता चराब में बहुत कुछ बाते करेंगा बड़ बड़ करेंगा वो उसके मन पे खिलाःग हो गया तो जगडे मोल लेगा और कभी सारी शेरिक ब्यमारी शेरिक की ब्यमारी बदन की ब्यमारी उसको शराब की बज़े से होती रहती है एक तो वह आदी हो गया तो इतना हो जाता है कि सुबह उपने के बाद में चाह या दूद पीने के बज़र वह शराब पिना ही चलू कर देता उसमें लिवर एक खराब हो जाता है और लिवर जासा हम बोलती कि वो headmaster अपने body का अब लिवर खराब हो गया तो बाकी भी शरीर के अंदर के सब जो organs है अलग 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 तो वो भी उसके जरीये फिर खराब होना चलो हो जाते है रहे हैं यज़कर अधी हो जाता है शराब का और उसने शराब को की लिया नहीं एक दीन भी तो इसको घंषबराढ़ होज्याती है उसको enge the अ कर्वरquar को कर सकते हैं इतना हो जाता है तो बिड्रॉल सिंटर्स पहुच जाता हूँ कुछ-कुछ लोगों तो ऐसा होता है कि शराब पिए बेना वह उट भी सकते नहीं एक बार शराब पी लिया फिर हो काम करना है शुरू जाते हो और नार्म हो जाते है कि वह ड्राइवर्स है जो शरा पूस रूप से और ब्रेम के जरिए उसके बहुत भी डिपेंटन हो जाते है अब यह शराब पितेने तो कुछ लोगों को अपनी सारे घवरान बेचनी होती है तो कुछ लोगों को फिर्स भी आती है झटके मिल्की ची बिमार्या है stärक पीतेने थी कुछ लोग पिये ने यार्दाश नहीं रहती और ब्रिन के उपर असर होने के बाद में वह भी बागर हो सकते हैं कुछ लोग ऐसे होते हैं कि 15-20 साल से पी रहे हैं और वह वैसा कुछ नहीं है मगर वह कापी साला पैसा उसमें बरबाद कर चुके है कि और सर्माज में इंगे इंगे बंचने के लिए और पिने के बाद में खाना नहींगे उलतियां हो जाएंगी और फिर खाना नहीं खाया तो फिर अलग-अलग-अलग शादि बिमारी उनको होना शुरू हो जाते हैं हर वेक्ति को जो शरब ही उसको हर वेक्ति को ऐसा लगता है कि मैं तो क्या एक मिरिट में शरब छोड़ूँगा मेरे दिमाग में आ जींगा एक जिन में में शराब भो Lazow ऐसा बोलोरै है तो शराब उटने का उनको दिमाग में आता ही उसमें हो दो कुछ लोग ऐसे बोलते है कि नियुदी हमने पिछले साल में चार मेने शराब छोड़ दिया, तो मेन शराब छोड़ सकता, कभी भी, मैं दिमाज में लोगा ना मेने मन में लोगा तो शराब छोड़ दिया, और मैं ऐसा हर्दम बोलते हैं कि शराबी होना, या नश्या करना, नश्या आधी हो जाना, ये पुरी जिंदगी की बिमारी है, जैसा शुगर की बिमारी होगी, डायबिटिस की बिमारी होती है और एक बार बिमारी हो गई, तो जिन्दगी बर डायबिटिक रहता है, तो जैसा एक बार वो अलकोलिक हो गया, एक बार वो शराबी हो गया, तो जिन्दगी बर वो बिमार रहता है, क्यों, प्योंकि एक बार वो कभी भी फिर से चालू कर सकता है इसका मतलब एक बार भी छोड़ दिया तो कंटीनिल असली कायम उसके उपर वाच करना देखने करना बहुत ज़रूरी है ताकि वो शराप फिर से पिएगा तो इसका इलाज क्या एक तो वो खुद व्यक्ति कभी आता है हमारे पास में कि म दूसरा काफी सारे व्यक्तियों को लाया जाता है जो वरवस्ति पकड़ पकड़े उनको शराप पिला पिला के हमारे पास में लाज़े कि इसकी शराप छुड़वाओ अब ये व्यक्ति का इलाज करना बहुत कढ़िन हो जाता है क्योंकि उसको पहले motivate करना शराप छोड़ ने रहते हैं तो उनके लिए उनके घर के लोग हमारे पास में आते हैं दवाई लेके जाते हैं और उनको बिना बोले उनके अनाज में खाने में या दूद में काया में भी कोई भी शराप में शराप में उनको दवाई पिला के वो शराप से मुक्त हो सकता है ऐसे दवाई भॉल्टियों से चालू हो जाती है, aver day of day after day. पुछे लोग पकड़ना चालू रखता है हमे ने चालू बढंको दवाई चुरू रहना पड़ता है। हम ऐसा गोलते हैं कि साल-दो साल वह दवाई देता है। जो लोग खुद होके इलाज करने को तहार हैं, उनको तपास के, उनका लिवर खराब है तो उसके लिए दवाई, पेट में अलजर वगरे हो गए, ऐसीडिटी है तो उसके लिए दवाई, नीम ने आती उसके लिए दवाई, उनको फीट आ रहे है तो उसके लिए दवाई, होता कहा है कि शराप से उसकी सेक्स की इच्छा बढ़ती है, मगर सेक्स नहीं कर सकते। नहीं किया तो पतनी को रणता है कि इनकी रणियांट करा नहीं सकते। तो भी पत्नी के पर शक करना जालू कर देता है, पत्नी को घर में रहना मुश्किल हो जाता है, तो अभी फिर उसके लिए रवाई देना पड़ता है, तो फीड आती है तो फिट के लिए शक है, तो शक के लिए नीन नहीं आती है, नीन के लिए भूग नहीं है, तो भूग के मनलग फिर से आगे वो शराब ना चालू करें, इसके लिए साइको तेरपी, सम्मून रुक्चार, उसको सम्मून की अवस्ता में जाके उसको भी विजुलाइज करने लगाना है, कि वही उसको क्या वादा है कि शाम हो गई, कि उसके पहर अच्छा में को शराब की दुकान के जाए के और बाए लकारना के टरस चलो जाते हैं, तो उससे की कलपना करना और उस तॉइसे कलपना करके जब इनके उपर कोई ट्रस्ट नहीं करता, कुछ अब सम लोगों को फसाय रहते हैं लोग तो उपर ट्रस्ट नहीं करते हैं उनका सपोर्ट, ताकि सम घर के लोग उसको नए सिरे से नए तरीके से सुने, तो मांजन मांदे, क्योंकि यदि वो उसको शराबी करके सुनेंगे, तो जो फिरे कभी सुदूरे काने, घर के लोगों नहीं बोलना चाहिए, कि नहीं को शक आ रहा है, तुमने शराब लिया, उसने शराब छोड़ दिया है, वो पक्का है, कि शराब छोड़ दिया है, तो गर गर वो जानुक नों के टोकेंगे, यह लगता है, तो बता कि शराब तो इसको सपोर्ट करना पैसे के मामले में तंगी में आ जाता है तो इसको फैनेंशल सपोर्ट करना जरूरी है तो उसकी नोकरी जले जाती है घंदा बैट जाता है तो उसमें उसको सपोर्ट करना पो जरूरी है और फिर दवाईया काफी दिन तक लेना फैमिली ठेरिपी करना फैमिली का मतलब कोटुमी को उप्चा पुरे उसके घर के लोगों का साथ में बैटकी उप्चा तिरह अलकॉ इस लिए उसके उपर कायमवाच रखना उसको सपोर्ट करना वो जरूरी है पहले ऐसा को दोती शराब पिना उसको आदत है, अब ये सब को मालूम है कि शराब की नशा, नशे खुर होना, अलकॉल एडिक्षन एक साइकोलोजिकल बिमारी है, ये एक तो जीन्स में कुछ प्रमाण में आ सकती है, और कुछ ये लर्णिंग है, सीख लिया है उसमें, तो घर में कोई पीने माला होँगा, उसी सीका हुआ है, या उसके कोई दोस्त है, वहा से सीका हुआ है, तो जब ऐसा है कि घर के लोगों का सपोर्ट होना, उसनैं कजिक शीखा हुआ है, तो उसको हर्दम के लिए सपोर्ट करना बैक्ती को है YouTube liking पों। सपोर्ट करना को ज़ग गई चीकिससर के पास में ले जाना, इसका इलाज करना, हमारे पास में लोग क्यों नहीं आ दे तो गोलती नहीं रॉक्टर क्याद कर के पास में घए कंग हूं, मैं तो कभी भी छोड़ सकता हूं, जब घड़ी हूं अरे भाईया तू पागल नहीं है मगर शराबी होना और रोज शराब पीना बेवर्श होने तक या रस्ते पे गिरने तक शराब पीना रोज बिमारी है और आप दिया उसको रोग सकते नहीं है तो उसका इलाश करना भी जिरूरी है से अप प्रांतना है कि ज़्यादा से ज्यादा लोगों तक यह मेसेजरें पहुँँ आपूँ है और वह प्रज लोग हो सकते हैं अच्छा जीऊदून वह जीए सकते हैं तो मेरे आप ही सअरे मनों विकार के बारे में काफी सारे जानकारिये मज Crystal को लाइक करो लोगों तक प विजिट करो और वहाँ से भी आपको जानकारी मिल सकती है अब हमें mail भेशे, भेशके नोगी को संपर्ग कर सकते हैं call करके संपर्ग कर सकते हैं और आपके ४बाज में कि इतने भी लोग है जो शाव के आदे हैं उनको आप सपोड करके, उनका इलाज करके तो एक सामन्य जीवन जीएंगे, अच्छा जीवन जीएंगे, उसके लिए आप सिता हैं जाएंगे। तो मैं यहां रुपता हूं, थैंक यू बरी मुचुछ